हलो गाईज, कैसे हैं आप सब? क्या कुरोना वाइरस का इलाज बहुत जल्द मिलने वाला है? क्या भारत ने कुरोना वाइरस की मेडिसिन बना ली है? किस दिश के पास है कुरोना वाइरस का इलाज? Let's learn about it! सबसे पहले मैं चाहूंगा दोस्तों कि आप इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें क्योंकि दोस्तों इस वक्त हर तरफ निराशा का महौल है और ऐसे में ये वीडियो आशाय की किरन साबित होगी चलिए जानते हैं, COVID-19 के पेशेंट्स को ठीक करने वाली मेडिसेंज का सबसे बड़ा ट्रायल United Kingdom में स्टार्ट हो चुका है और दोस्तों ये ट्रायल इतनी स्पीड से किया जा रहा है कि कुछ ही हफ्तों में कोरोना वाइरस का इलाज आपके सामने होगा दुनिया भर के देश कही तरीके की मेडिसेंज और ट्रीट्मेंट प्रसेसिस को यूज कर रहे हैं अपने हैं COVID-19 पेशेंट्स का इलाज करने में और इनी सब ट्रीट्मेंट प्रसेसिस से कुछ most successful treatment processes का ट्रायल ऑक्सफूर्ड यूनिएसिटी के रिसरचर्स उनाइटेड किंग्डम के डॉक्टर्स के साथ मिलकर कर रहे हैं और खास बात तो ये है दोस्तों कि इस ट्राइल के लिए 5000 से ज़ादा वॉलेंटियर्स ने खुद को इन्रोल भी करवा लिया है तो किंखन मेडिसेंज और थेरपीस को टिस्ट किया जा रहा है और क्या इंडिया का इसमें मेजर रोल है? आईए जानते हैं एक बात और बता दूँ कि युएस में हुए एक सर्वे के अकॉर्डिंग कोवेड-19 से लड़ने के प्रयासों में ग्लोबल लीडर्ज में नरेंदर मोदी जी ने फर्स्ट रैंक प्राप्त की है और राश्पती ट्रम भी बहुत पीछे हैं इस पर बात करेंगे हैं एक अलग वीडियो में तो पहली नमबर पे जो ड्रग है वो है हेड्रोक्सी क्लोरोक्वीन यह मलेरिया को ठीक करने में यूज होती है और इंडिया इस ड्रग का बिगस्ट मिनफेक्च्टर है और दोस्तों आप जानते ही होंगे कि भारत इस वक्त पचपन देशों को यह ड्रग एक्सपोर्ट कर रहा है सेकंड ड्रग है अजित्रोमाइसिन दोस्तों यह ड्रग पेक्टिरियल इंफेक्शन को ट्रीट करने में यूज होती है और यूएस बहुत जादा एमफसाइस कर रहा है HCQ और रिजित्रोमाइसिन के कॉम्बिनेशन को और दोस्तों इस ट्राइल में दो एंटी रेट्रोवाइरल ड्रग का भी यूज किया जा रहा है ये ड्रग हैं लोपिनावियर और रिटोनावियर इनका यूज हैईवी पेशन्ट को ट्रीट करने के लिए होता है और कुछ केसीज में ऐसा देखा गया है कि इन मेडिसिन्ज ने COVID-19 के पेशन्ट को सक्सेस्फुली ठीक कर दिया है इस ट्राइल में डेक्समेथसोन नाम के एक स्टिरोइट की लो डोस को भी चेक किया जाएगा ये इन्फलमेशन कम करने में यूज होती है जब बोडी का इम्म्योन सिस्टम ओवर्रियक्ट करता है तो ये बोडी को ही हम पहुचाने लगता है तो ऐसे में इम्म्यूनो मॉडिलेटर इंट्रल्यूकिन सिक्स एंटेगनिस्ट को यूज किया जाता है इसे टोसिलेजिमाब के नाम से भी जानते है एक इंपोर्टेंट थेरेपी जो की है कॉन्वलिसेंट प्लास्मा थेरेपी इसमें कोरोना वाइरस से ठीक हुए लोगों की एंटी बोडीज को पेशेंट्स में डाला जाता है ताकि उनके शरीर में कोवेट 19 से लड़ने की एंटी बोडीज डिवलप हो सके है जाइस बहुत जल्दा आप उमीद कर सकते हैं कि कोरोना वाइरस का सक्सेस्फुल ट्रीट्मेंट आपके सामने होगा आपको क्या लगता है कि कौन सा देश इस चाइनी जरायते को समेटने का काम करेगा कमेंट सिक्षन में जरूर बताएं अभी के लिए बस इतना ही इस वीडियो को लाइक करें और जादे से जादे शेयर कीजिए ताकि दूसरों को कोरोना वाइरस से बचने के लिए एक आशा की किरन देख पाए और इसी तरीके की न्यूज, पॉलिटिक्स, इंटरनाशनल अफियर्स, एकॉनोमी, टेक्नोलोजी, पस्नेलिटी डिवलप्मेंट, रिलेशन्शिप और केरियर एडवाईज और लाइफ हैक्स रिलेटेड वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बिकाउज वी बिलीब इन लर्निंग एवरेथिंग